हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग? अपने YouTube channel nurses tech online में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और हमने जो नई सीरीज स्टार्ट करी है क्वेश्चन एंड कॉन्सेप्ट, इसके ग्यारहवें सेशन के अंदर ऑब्स एंड गायनिक से रिलेटेड हम लोग आज चार वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को और क्वेश्चंस को समझने वाले हैं डियर। तो हमेशा क्वेश्चन को नहीं रटना है, कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, किसी भी तरीके का आंसर आप लोग दे सकते हैं। तो चलिए डियर आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, चार क्वेश्चन टोटल देखेंगे, फिर कॉन्सेप्ट समझेंगे, then इनका आंसर हम लोग समझने वाले डियर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, acidic pH of vagina is maintained by which bacteria? इनमें से कौन से बैक्टीरिया द्वारा वेजाइना में एसिडिक पीएच मेंटेन करी जाती है? AIIMS नागपुर 2020 में क्वेश्चन आया हुआ है। Options are Neisseria gonorrhoeae, Trichomonas vaginalis, Klebs lofflar bacilli और doderlein bacilli. तो इसमें से कौन सा बैक्टीरिया जो है एसिडिक पीएच जो है वेजाइना के अंदर मेंटेन करता है dear. Second question, what is the pH of vagina? Vagina की पीएच कितनी होती है डियर? एक से डेढ़, डेढ़ से साढ़े तीन, साढ़े तीन से साढ़े चार या पाँच से सेवन पॉइंट टू। तो क्या इसका आंसर होगा ये भी हम लोग समझेंगे। तीसरा क्वेश्चन है dear, in a pap smear, pap smear of cervix और vagina there is presence of Doderlein bacillus. वहां पे doderlein bacillus मिला है किसके अंदर? पैप स्मीयर के अंदर। Then what is it indicate? क्या इंडिकेट ये करता है? यस, क्या सर्विक्स कैंसर, क्या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, क्या it is normal flora of mechanism या फिर सर्विक्स इन्फेक्शन को ये रिप्रेजेंट करता है। तो क्या इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, इसको भी हम लोग समझेंगे डियर। और सबसे लास्ट और फोर्थ क्वेश्चन आज का, which type of relationship is present between Lactobacillus acidophilus and vagina? Vagina के अंदर लैक्टो एसिड, Lactobacillus acidophilus या फिर वेजाइना के बीच में कौन सा रिलेशनशिप पाया जाता है? Options are mutualism, commensalism, parasitism और कंपटीशन। क्या इसका राइट आंसर डियर होना चाहिए? तो चार क्वेश्चन है, चारों को हम लोग कॉन्सेप्ट समझेंगे। कैसे भी क्वेश्चन घुमा के पूछा जाए आप लोग इसका आंसर दे पाएंगे डियर। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में करके बताओ कि इस इन चारों में से कितने क्वेश्चन का जवाब आपको ऑलरेडी आता है। तो चलिए हम लोग इसके कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं डियर। तो सबसे पहले बात करते हैं, यस डियर, सबसे पहले बात करते हैं वेजाइना के अंदर कौन कौन से बैक्टीरियाज पाए जाते हैं। Yes dear, bacterias present in, yes present in vagina. Yes dear, ध्यान रखना। तो यहाँ पे दो टाइप के पाए जाते हैं, one is microbiota, यानी इसे हम लोग बोलते हैं dear normal flora, very important, normal flora. And second is pathogenic, pathogenic, yes, ये नॉर्मली क्या होते हैं डियर? हार्मफुल होते हैं। क्या होते हैं डियर? हार्मफुल होते हैं। और ये नॉर्मली क्या होते हैं डियर? बेनिफिशियल होते हैं। क्या होते हैं? बेनिफिशियल होते हैं डियर। यस, ये नो, नॉन हार्मफुल भी बोल सकते हो या बेनिफिशियल भी इनको हम लोग बोल सकते हैं डियर। तो माइक्रोबायोटा क्या होता है डियर, समझते हैं, इट इज नॉर्मल फ्लोरा जो कि बेनिफिशियल होते हैं। तो वेजाइना में नॉर्मल फ्लोरा कौन पाया जाता है डियर? तो ध्यान रखना नॉर्मल फ्लोरा पाया जाता है दैट इज एसिडोफिलस बैक्टीरिया। कौन सा? एसिडोफिलस बैक्टीरिया पाया जाता है। bacilli, कौन सा bacilli पाया जाता है डियर? एसिडोफिलस bacilli पाया जाता है। इसका पूरा नाम होता है Lactobacillus acidophilus. तो पूरा नाम क्या होता है डियर इसका? Lactobacillus acidophilus bacilli जो है वेजाइना के अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि बेनिफिशियल होता है, हार्मफुल नहीं होता है। दूसरा पैथोजेनिक में कौन कौन से पाए जाते हैं dear? What are the pathogenic organism? तो बात करते हैं हम लोग पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म में, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस, ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस, इस तरीके के बैक्टीरिया जो है वो कैसे होते हैं डियर? पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो है वेजाइना के अंदर प्रेजेंट होते हैं डियर। तो अभी हमने जो क्वेश्चन देखे हैं वहां पर क्या पूछा था? नॉर्मल फ्लोरा जो है वेजाइना के अंदर जो कि एसिडिक पीएच को मेंटेन करता है वो कौन होता है डियर? एसिडोफिलस बेसिलस हो, बेसिलस होता है या फिर Lactobacillus acidophilus. अब इसके बारे में हम लोग डिटेल से समझते हैं डियर। ये जो बैक्टीरियाज है ये क्या करते हैं डियर? एसटीडीज कोज करते हैं। क्या कोज करते हैं डियर? एसटीडीज कोज करने का काम करते हैं डियर। और भी कॉन्सेप्ट आगे समझेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग एसिडोफिलस, यानी पूरा नाम लिखे इसका Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus acidophilus bacilli. Yes dear, ये वेजाइना के अंदर नॉर्मल फ्लोरा होता है। इसका फंक्शन क्या होता है डियर? ये सिक्रीट करता है, प्रोड्यूस करता है डियर, प्रोड्यूस करता है H two O two and H two O two को हम लोग क्या बोलते हैं डियर? हाइड्रोजन पेरोक्साइड बोला जाता है। और इसके अलावा ये लैक्टिक एसिड, जैसा कि इसके नाम से भी पता पड़ रहा है, लैक्सिड, लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन करता है, जिसकी वजह से वेजाइना की पीएच जो है डियर पीएच जो होती है वो कैसी होती है डियर? एसिडिक होती है। कैसी होती है डियर? एसिडिक होती है, जो कि बिटवीन होती है 3.5 टू 5 तक होती है, बट मोर एक्यूरेट अपन बात करेंगे 4.5 तक जो है पीएच जो है मेंटेन करता है किसकी? वेजाइना की। और वेजाइना की एसिडिक पीएच जो है वेजाइना को फंगल इन्फेक्शन से क्या करेगी डियर? प्रिवेंट करती है। तो it prevent from fungal infection like, like candida. Yes, candidiasis से ये प्रिवेंट करने का काम करता है। कौन? Lactobacillus acidophilus काम करता है। तो अपना पहला ही क्वेश्चन था वेजाइना की एसिडिक पीएच कौन बनाता है, तो चारों ऑप्शन में Lactobacillus acidophilus तो था ही नहीं। तो और समझते हैं इसको। Yes dear, it is also known as, also called as, इसको एक नाम से और भी जाना जाता है, which is doderlein bacilli. Yes, very important. इसको किस नाम से जाना जाता है डियर? doderlein bacilli के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इसको सबसे पहले 1992 में, 1992 के अंदर, यस, अल्बर्ट, एक जर्मन साइको, जर्मन गायनेकोलॉजिस्ट था, जर्मनी का गायनेकोलॉजिस्ट था जिसका नाम था अल्बर्ट डोडरलिन। अल्बर्ट डोडरलिन, इसने इसको एक्सप्लेन किया था, इस बैक्टीरिया का ये सारा मैकेनिज्म इसी साइंटिस्ट ने एक्सप्लेन किया था, इसलिए इसी साइंटिस्ट के नाम पे इस बैक्टीरिया का नाम रख दिया गया क्या? doderlein bacillus के नाम से इसको जाना जाता है। यानी doderlein bacilli किसका नाम है डियर? Lactobacillus acidophilus का ही दूसरा नाम होता है doderlein bacillus. इसने ये बताया कि इस bacilli, यानी कौन सा bacilli? लैक्टो, Lactobacillus acidophilus और वेजाइना के अंदर जो है एक रिलेशनशिप पाया जाता है और उस रिलेशनशिप को बोला जाता है डियर म्यूचुअलिज्म। क्या बोला जाता है dear? Mutualism. Very important question point. क्या बोला जाता है इसको? म्यूचुअलिज्म बोला जाता है। म्यूचुअल का मतलब होता है दोनों। It means ऐसा रिलेशनशिप जिसके अंदर दोनों पार्टीज को क्या हो, बेनिफिट हो, तो वैसा रिलेशनशिप क्या कहलाता है डियर? म्यूचुअलिज्म कहलाता है। यानी बोथ पार्टी गेट बेनिफिट। तो यहाँ पे क्या बेनिफिट मिल रहा है? वेजाइना को कैसा पीएच मिल रहा है? एसिडिक पीएच मिल रहा है, जबकि इस बैक्टीरिया को शेल्टर मिल रहा है किसके लिए? ग्रोथ के लिए। तो दोनों का बेनिफिट होता है इसके अंदर। तो इस तरीके के रिलेशनशिप को अपन क्या बोलते हैं डियर? म्यूचुअलिज्म के नाम से जाना जाता है। तो एक क्वेश्चन और था, उसमें तीन टर्म और भी थी, उनको भी आगे हम लोग समझेंगे डियर। यस डियर, तो म्यूचुअलिज्म रिलेशनशिप बताया किसने? डोडर, अल्बर्ट डोडरलिन ने बताया था, और ये सारी मैकेनिज्म भी इसी ने एक्सप्लेन किया था डियर। तो ये चीज भी अपन को ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं डियर, यस, म्यूचुअलिज्म क्या है? What is mutualism? Yes, एक चीज और यहाँ पे मैं बता देता हूं आपको, चूंकि ये प्रिवेंट करता है किसको? फंगल इन्फेक्शन को कैंडिडा से, इसलिए Lactobacillus acidophilus को अपन एक और नाम से भी जानते हैं dear, gate keeper of, gate keeper of vagina के नाम से भी जाना जाता है डियर। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन में which, which of the following bacteria is known as gate keeper of vagina, gate keeper क्यों बोला जाता है? क्योंकि एसिडिक पीएच बना के रखता है जो कि कैंडिडा या अदर फंगल इन्फेक्शन को होने से बचाता है, इसलिए Lactobacillus acidophilus या फिर doderlein bacilli को अपन किस नाम से जानते हैं? गेट कीपर ऑफ वेजाइना के नाम से भी जाना जाता है। अब बात करते हैं व्हाट इज म्यूचुअलिज्म। तो म्यूचुअलिज्म का मतलब क्या होता है dear? Both, both organism get benefit from each other, each other, एक दूसरे से दोनों ऑर्गेनिज्म को फायदा मिलना ही क्या कहलाता है? म्यूचुअलिज्म कहलाता है। और अपनी बॉडी में म्यूचुअलिज्म का पहला example, yes dear, between vagina and, and Lactobacillus acidophilus या फिर doderlein bacilli, doderlein bacilli इसी का दूसरा नाम होता है डियर। दूसरा म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल कौन सा होता है डियर? वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल होता है dear between gut bacteria, between gut bacteria and, and yes large intestine, या सिंपली अपन यहाँ पे क्या लिख सकते हैं डियर? कोलन लिख सकते हैं। यस, गट का मतलब होता है इंटेस्टाइन, और इंटेस्टाइन में बैक्टीरियाज पाए जाते हैं, Normal flora होते हैं, तो वहां पर भी एसिडोफिलस बेसिलस भी पाया जाता है और अदर बैक्टीरियाज भी पाए जाते हैं। तो गट बैक्टीरिया क्या करते हैं डियर? यस, वेरी इंपॉर्टेंट, एक तो पीएच को मेंटेन करके रखते हैं इंटेस्टाइन की, प्लस क्या करते हैं डियर? विटामिन के का सिंथेसिस करते हैं। Very important, vitamin K synthesis जो कि अपने लिए जरूरी होता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है vitamin K is synthesized by, तो आपका आंसर मिलेगा कॉलोनियल बैक्टीरिया, यानी कोलन में रहने वाले बैक्टीरिया जो है किसका सिंथेसिस करते हैं डियर? विटामिन के का सिंथेसिस करते हैं। और बैक्टीरियाज को कोलन में क्या मिल जाएगा? शेल्टर मिलेगा ग्रोथ के लिए, यस और नो। तो ये दो एग्जाम्पल है which are example of mutualism, very important. तो म्यूचुअलिज्म का मतलब दोनों ऑर्गन्स को एक दूसरे से जो है बेनिफिट होना ही क्या कहलाता है? म्यूचुअलिज्म कहलाता है। बट सोचिए कि अगर पूछा जाए और आपको ऑप्शन में म्यूचुअलिज्म मिले ही नहीं, तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, यस, कॉमनसेलिज्म।
कॉमनसेलिज्म। तो उसको अपन सेकंड चॉइस मान करके अपन क्या करना है डियर, टिक करना है। फर्स्ट अगर ये म्यूचुअलिज्म मिलता है तो यही अपन को टिक करना है, ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो कॉमनसेलिज्म पे करना है। एक्चुअली कॉमनसेलिज्म का मतलब होता है एक ऑर्गेनिज्म को बेनिफिट होता है, दूसरा न्यूट्रल होता है। जैसे मैं एग्जांपल दूं कि पक्षी पेड़ के ऊपर अगर घोंसला डाल करके रह रहे हैं तो पक्षी को तो फायदा हो रहा है वहां पे कि उसे शेल्टर मिल रहा है, बट पेड़ को कोई उससे फायदा नहीं है, बट वो नुकसान भी नहीं है। तो इस तरीके का रिलेशनशिप क्या कहलाता है डियर, कॉमनसेलिज्म कहलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये चीज अपन को ध्यान रखना है। तो बट बेस्ट ऑप्शन जो क्या है आपका म्यूचुअलिज्म है। ये ऑप्शन में ना मिले तो ही इस पे जाना है, अदरवाइज तो म्यूचुअलिज्म ही आपको टिक करना रहेगा डियर। तो this is all about our four today's four question. तो अब इस कॉन्सेप्ट को समझते हुए हम लोग आंसर भी देखते हैं डियर। तो सबसे पहला क्वेश्चन था अपना, यस क्वेश्चन फर्स्ट जो था अपना क्या था, acidic pH of vagina is maintained by which bacteria. तो कौन सा बैक्टीरिया करता है डियर? तो राइट आंसर क्या होगा डियर, doderlein bacilli, जिसका नाम क्या था, Lactobacillus, Lactobacillus acidophilus. Yes very important. जबकि निजेरिया गोनोरिया और ट्राइकोमोनास क्या करते हैं डियर, एसटीडी कोज करते हैं। इनके साथ में स्ट्रेप्टोकोकस भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज कोज कर सकता है। यानी ये तो क्या हो गए डियर, पैथोजेनिक हो गए। ये क्या हो गया, पैथोजेनिक, यानी ये पैथोजेनिक हो गए जो कि डिजीज कोज करते हैं। यस, एसिडिक पीएच के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं। जबकि Klebs lofflar bacilli क्या होता है डियर, Klebs lofflar bacilli होता है, यस इसका दूसरा नाम होता है dear corynebacterium. Very important, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम के अंदर। Klebs lofflar bacilli किस बैक्टीरिया का नाम है, कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई। यस, डिप्थीरिया एक डिजीज होती है, उस डिजीज को कोज करने वाले बैक्टीरिया कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई, और ये क्या होता है डियर, Klebs lofflar bacilli होता है। ये भी ग्राम पॉजिटिव bacilli होता है डियर, ग्राम पॉजिटिव bacilli होता है। और Lactobacillus acidophilus भी क्या होता है डियर, ग्राम पॉजिटिव bacilli होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों ही ग्राम पॉजिटिव bacilli होते हैं, डोडरलिन भी और Klebs lofflar bacilli भी। जबकि ये जो दोनों पैथोजेनिक है अपने पास में, निजेरिया गोनोरियाई और ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस, दोनों ही क्या होते हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है डियर, बट ये पैथोजेनिक होते हैं, ये चीज अपन को ध्यान रखना है। Klebs लोफलर किसका नाम है, कोर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई का दूसरा नाम है। यस, और इसको ये नाम क्यों दिया गया, क्योंकि दो साइंटिस्ट, दो साइंटिस्ट एडविन क्लेब्स और फ्रेडरिच लोफलर ने इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था। किस किस ने किया था dear, Edwin Klebs and Friedrich यस, फ्राइड राइस से इसको याद रख सकते हो, फ्राइड राइस यानी फ्राइड रिच लोफलर। इन दोनों साइंटिस्ट ने मिलकर के जो है इस बैक्टीरिया को सबसे पहले डिस्कवर किया था, डिप्थीरिया के पेशेंट्स के अंदर एक्सट्रैक्ट किया था। इस वजह से इस बैक्टीरिया का नाम इन्हीं साइंटिस्ट के लिए रख दिया गया क्या, Klebs lofflar bacilli, जो कि कौन सा होता है, कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर वेजाइना की पीएच कौन मेंटेन करता है डियर, doderlein bacilli या फिर लैक्टोबैसिलस। तो what is the right answer? Right answer is D. Right answer क्या हो जाएगा डियर, डी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट समझते हैं, question number two, what is the pH of vagina? Vagina की पीएच कितनी होती है? तो जैसा कि आज ही के लेक्चर में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट में पढ़ा कि वेजाइना की पीएच कितनी होती है डियर, यस कितनी होती है, साढ़े तीन से साढ़े चार तक जो है वेजाइना की पीएच होती है। तो करेक्ट आंसर इज सी। अब एक चीज ध्यान रखना, अगर आपसे पूछा जाए, चार ऑर्गन्स के नाम दे रहा हूं मैं यहाँ पे, yes vagina, CSF, blood and stomach, या गैस्ट्रिक एसिड भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं डियर, गैस्ट्रिक एसिड, स्टमक में पाया जाने वाला गैस्ट्रिक एसिड। यस, इन सभी में बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में किस तरीके से पीएच प्रेजेंट होती है, तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है डियर, ध्यान रखना, किसकी पीएच सबसे कम होगी, किसकी पीएच सबसे ज्यादा होगी डियर। तो फटाफट कमेंट के अंदर बताइए। तो चलिए देखते हैं हम लोग, तो क्या सीक्वेंस होना चाहिए। तो बात करते हैं सबसे पहले सबसे कम जो पीएच होती है डियर, यानी सबसे कम जो पीएच होती है जो कि होती है डियर स्टोमक, किसमें होती है, स्टमक में होती है, यानी गैस्ट्रिक एसिड में सबसे कम पीएच जो है, यानी अपन पीएच की सीक्वेंस देख रहे हैं डियर, तो सबसे कम पीएच किसमें होती है डियर, स्टमक या गैस्ट्रिक एसिड में होती है। तो कम के लिए अपन कौन सा साइन बनाएंगे, ये वाला साइन बनाएंगे, जो कि ऑलमोस्ट एक से लेकर के साढ़े तीन के बीच में होती है डियर, यानी एक से लेकर के थ्री पॉइंट फाइव के बीच में ये प्रेजेंट होती है। सेकंड बात करें, यस, और मोर एक्यूरेट जाए तो डेढ़ से ढाई तक याद रखना। सेकंड नंबर पे जो पीएच होती है, इससे थोड़ी ज्यादा जो पीएच होती है वो किसकी होती है डियर, नेक्स्ट वेजाइना की, जो कि कितनी होती है डियर, 3.5 टू 4.5 होती है। इससे भी ज्यादा किसकी होती है डियर, सीएसएफ। किसकी होती है डियर, सीएसएफ की पीएच होती है विच इज 7.35। और इससे भी ज्यादा होती है डियर किसकी, ब्लड की पीएच होती है विच इज Seven point three five to seven point four five. तो ये रिलेशन अपन को डियर याद रखना है। तो ये सीक्वेंस हो जाएगी इस तरीके से, याद रखना। अगर ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा सा लैंग्वेज घुमा दिया जाए कि इन चारों में से सबसे ज्यादा एसिडिक, एसिडिटी यानी एसिडिक के बेस में इनको अरेंज करें, तो ये एरो ऐसे बन जाएगा। किस तरीके से हो जाएगा? इस तरीके से ये एरो बन जाएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा एसिडिक स्टमक, उससे कम एसिडिक वेजाइना, उससे कम एसिडिक सीएसएफ और सबसे कम एसिडिक कौन? ब्लड होता है डियर। तो क्वेश्चन घुमा करके कैसे भी पूछे, कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, इसका आंसर आप लोग दे देंगे। तो हम लोग चार क्वेश्चन नहीं और भी क्वेश्चंस के अंदर क्वेश्चन डियर निकाल रहे हैं, काफी सारे क्वेश्चन हम लोग कवर करते जा रहे हैं। तो what is pH of pH of vagina? Answer is 3.5 to 4.5। ESIC 2018 में पूछा हुआ डियर। शॉर्ट क्वेश्चन जनरली ईएसआई में पूछे जाते हैं काफी सारे, तो right answer is C. Next अगला क्वेश्चन है dear, in Pap smear of cervix or vagina there is presence of doderlein bacillus, what is it indicate? तो अभी हमने पढ़ा कि doderlein bacilli is lactobacillus, जो कि Normal flora होता है डियर, किसका? वेजाइना का, जो कि एसिडिक पीएच बना करके रखता है, कोई हार्म नहीं होता है, उल्टा बेनिफिट देता है डियर। तो ध्यान रखो पैप स्मीयर में डोडरलिन मिल रहा है, इसका मतलब नॉर्मल है, यानी यहाँ पे आप क्या ढूंढोगे, ना तो सर्विक कैंसर है, ना एसटीडी है, ना यानी ये Normal flora है, सर्विस इन्फेक्शन भी नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अब सोचिए पैप स्मीयर जो है एक टेस्ट होता है, ये भी कई बार क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है ईएसआई वगैरह में, तो काफी पता नहीं कितनी बार पूछा हुआ है कि पैप स्मीयर किसके लिए किया जाता है, सर्विक्स कैंसर के लिए। या फिर उल्टा पूछ लेते हैं सर्विक्स कैंसर के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो पैप स्मीयर, या फिर इसका पूरा नाम होता है पैप निकोलू टेस्ट। क्या बोलते हैं इसको डियर? पैप निकोलू टेस्ट के नाम से इसको जाना जाता है। सर्विक्स कैंसर का पता लगाने के लिए डियर ये किया जाता है। यस, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ध्यान रखना सर्विक्स कैंसर का जो कारण है, अगर पैप स्मीयर के अंदर मिले कौन सा वायरस, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस मिले कौन पैप स्मीयर में, तो वो इंडिकेट करेगा। इसी क्वेश्चन को बदल दूं कि पैप स्मीयर के अंदर क्या मिला, डोडरलिन की जगह क्या लिख दूं, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। कौन सा डियर? ह्यूमन या simply papilloma virus, papilloma virus. आजकल इसकी वैक्सीन भी आ गई है पेपिलोमा वायरस की, जो कि सर्विक्स कैंसर से फीमेल्स को बचाती है। Cervix cancer second leading cause होता है डियर, यस, फीमेल्स के अंदर कैंसर का। देन ह्यूमन पेपिलोमा वायरस अगर प्रेजेंट है तो वो इंडिकेट करेगा सर्विक्स कैंसर को। अगर ऑप्शन में इसकी जगह मैं डाल दूं कौन से बैक्टीरिया, गोनोरिया, निजेरिया गोनोरिया, या फिर ट्राइकोमोनास या फिर स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस। अभी इसी क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि प्रेजेंस ऑफ गोनो निजेरिया गोनोरिया या फिर ट्राइकोमोनास या फिर स्ट्रेप्टोकोकाई प्रेजेंट है तो क्या इंडिकेट कर रहा है, तो अभी आंसर बदल जाएगा, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज कर रहा है। डोडरलिन है तो नॉर्मल है। सबसे लास्ट में सर्विक्स इन्फेक्शन दोबारा से यही अगर प्रेजेंट है या फिर प्लस कैंडिडा, यानी मैं इसी में ये दे दूं कि इसमें कैंडिडा एल्बिकेंस मिला है तो वो क्या इंडिकेट करेगा, सर्वाइकल इन्फेक्शन को इंडिकेट करेगा। तो क्वेश्चन कैसे भी बदल दो, कॉन्सेप्ट क्लियर रखो, आंसर आप लोग दे पाएंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर जिसमें doderlein bacilli है उसका आंसर क्या होगा, Normal flora आएगा डियर। तो right answer is C. Next और last question, which type of relationship is present between Lactobacillus acidophilus and vagina. तो कौन सा रिलेशनशिप मिलेगा, तो मैंने आज ही बताया आपको कौन सा, म्यूचुअलिज्म पाया जाता है, means both organism get benefit from each other, एक दूसरे से बेनिफिट मिलता है। ये ऑप्शन में ना हो तो कॉमनसेलिज्म पे भी आप टिक कर सकते हो। कॉमनसेलिज्म का मतलब क्या होता है, एक ऑर्गेनिज्म को फायदा होता है, दूसरा न्यूट्रल होता है, कोई नुकसान नहीं होता है। पैरासाइटिज्म का मतलब क्या होता है डियर, एक को नुकसान होता है, दूसरे को बेनिफिट होता है, दैट इज पैरासाइटिज्म। देखो समझते जाओ, म्यूचुअलिज्म में दोनों को बेनिफिट, कॉमनसेलिज्म के अंदर एक को बेनिफिट, दूसरे को ना नुकसान ना फायदा, ना तो बेनिफिट होगा ना हार्म होगा। पैरासाइटिज्म में क्या होगा डियर, एक को फायदा होगा पैरासाइट को, और जिसमें वो पैरासाइट रह रहा उसको क्या होगा डियर, नुकसान होने वाला है। जैसे इंटेस्टाइन के अंदर एस्केरियासिस एक डिजीज होती है डियर, क्या होता है, एस्केरियासिस। बच्चों के अंदर एस्केरियासिस पाए, एस्केरिया जो है पनपने लग जाते हैं इंटेस्टाइन के अंदर, तो वहां पे उनको तो उनको तो फायदा होता है, बट अपन को क्या होता है डियर, नुकसान होता है। तो ये पैरासाइटिज्म। कंपटीशन के अंदर क्या होता है, एक दूसरे को हार्म करने के लिए ऐसा कोशिश किया जाता है, दैट इज कंपटीशन रिलेशनशिप। तो ये अपनी ह्यूमन बॉडी में जनरली प्रेजेंट नहीं होता है डियर। तो अपनी ह्यूमन बॉडी में कौन कौन से रिलेशनशिप प्रेजेंट होते हैं, म्यूचुअलिज्म, कॉमनसेलिज्म और पैरासाइटिज्म, तीनों होते हैं। अलग अलग मैंने एग्जाम्पल भी बता दिए। तो म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल कौन हो गया, दो एग्जाम्पल जो आज हमने पढ़े वो दोनों। तो ये रिलेशनशिप भी कैसा है, म्यूचुअलिज्म का रिलेशनशिप डियर होता है। वेरी इजी। तो आज हमने चार कॉन्सेप्ट और बहुत सारे क्वेश्चंस जो है समझ लिए। आंसर ए हो जाएगा। और सबसे लास्ट में अगर आपने कुछ भी अच्छा सीखा है, नया सीखा है, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ज्वाइन इच्छा हो तो कर लेना। सबसे लास्ट में टेलीग्राम चैनल जो अपना उसको ज्वाइन जरूर कर लेना। काफ़ी मैं इस पे क्वेश्चन शेयर करने वाला हूँ, पीडीएफ भी शेयर करने वाला हूँ। और इस टेलीग्राम चैनल का नाम है NURSES TECH ONLINE।
और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से इसको ज्वाइन कर सकते हो। लिंक कई बार किसी मोबाइल में काम नहीं करता है, उस केस में आप लोग सीधा टेलीग्राम में जाके इसको सर्च करो, चैनल को, इस नाम को, आपको ये चैनल मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। Thank you very much.